देखिए अब मैंने आप सभी के सामने वन आवर्स का चार्ट ओपन किया है। वन आवर्स के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छे पैटर्न देखिए इस जगह बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहले तो देखिए मैं आपको इस जगह से दिखाना चाहूँगा, जो नीचे का देखिए इसमें आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा था, उसी सपोर्ट से अगर आप देखोगे तो मार्केट कंटिन्यू देखिए इसको फॉलो करता हुआ दिखाई दे रहा है, जो अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है। देखिए मार्केट ने इस जगह भी इसको फॉलो किया था, इस जगह भी अगर आप देखोगे तो मार्केट ने फॉलो किया है, और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो मार्केट कंटिन्यू इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए दिखाई दे रही है। अगर देखिए अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसमें देखिए जो चौंतीस हज़ार सात सौ पचास का इसने देखिए लो मारा था, फिर उसके बाद इस, इसने इस जगह भी सपोर्ट लिया था, जो कि अगर मैं बात करूँ पैंतीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग का। फिर इसने जो अपना सपोर्ट लिया था इस जगह लिया था छत्तीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग था। फिर उसके बाद देखिए इसने इस जगह सपोर्ट लिया था आपका सैंतीस हज़ार दो सौ पचास के समथिंग का, यानी अपने लेवलों से कंटिन्यू इसमें तेज़ी दिखाई दे रही है और मार्केट कंटिन्यू इस जगह प्लस पॉइंट में बंद होने में कामयाब हो रहा है। अब उसके साथ भी देखिए मैं एक चीज़ और सम, समझाना चाहूँगा, जैसे कि अगर आप मार्केट में देखोगे तो कुछ कुछ समय मार्केट में ऐसे भी आए थे जब मार्केट में देखिए जो कॉलम बनते हुए दिखाई दिए। जैसे कि अगर आप देखोगे इसमें एक कॉलम बनते हुए दिखाई दे रहा है, और मार्केट में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे भी एक बड़ा कॉलम बनते हुए दिखाई दे रहा है, जो कि मैं इस जगह आपको दिखाना चाहूँगा। इसको देखिए, इसको अपन इस जगह से हटा देते हैं और यहाँ पे देखिए मैं आपको कॉलम बनाते हुए दिखाऊंगा, क्योंकि देखिए आप जब तक चीज़ों को नहीं समझोगे ना, जब तक चीज़ें नहीं समझ में आएंगी। यहाँ पे देखिए जब पूरा कॉलम आपको इस लेवल से बना है और ये नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो ये आपका पूरा बड़ा कॉलम सा बनते हुए दिखाई दे रहा है। इसको हम बॉक्स भी कह सकते हैं। ऊपर की साइड अगर आप देखोगे तो ऊपर की साइड का आप इसमें रजिस्टेंस आपको दिखाई देता है, अड़तीस हज़ार के आसपास का रजिस्टेंस है, क्योंकि ये साइकोलॉजी लेवल भी, आप इसको साइकोलॉजी लेवल भी मान सकते हो। और नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो नीचे की साइड देखिए इसमें देखिए सैंतीस हज़ार दो सौ पचास का आपका नीचे की साइड लेवल देखने को मिल जाता है। यानी अगर मैं बात करूँ तो इसमें कहीं ना कहीं देखिए यहाँ पे आपको जो अब लेवल देखने को मिलते हैं वो सात सौ से लेके आठ सौ पॉइंट की रेंज आपको इसमें देखने को मिल रही है। क्योंकि मार्केट में देखिए ऊपर के लेवल से इसमें क्या हो रहा है, ऊपर के लेवल से आपको सेलिंग दिखाई दे रही है, जबकि अगर मैं बात करूँ तो नीचे के लेवल से इसमें क्या दिखाई दे रही है, बाइंग दिखाई दे रही है। और ऐसा नहीं है जो एक बार हुआ हो, यहाँ पे देखिए एक दो तीन, यहाँ पे कंटिन्यू तीन बार ऐसा हुआ है कि ऊपर के लेवल से बाइंग दिखाई दे रही है। इसमें एक चीज़ और नोटिस कीजिए आप कि जब मार्केट में आपको जो सेलिंग दिखाई दे रही है वो सेलिंग में अगर आप देखोगे तो बड़ी कैंडल है। देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये कंटिन्यू एक बड़ी कैंडल के साथ देखिए एक सेलिंग आपको दिखाई दी। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो बड़े गैप के साथ देखिए सेलिंग दिखाई दी।
जबकि अगर मैं बाइंग की बात करूं तो बाइंग में भी देखिए यहाँ पे आपको सेलिंग दिखाई दे रही है। यानी अगर मैं कहीं ना कहीं बात करूं तो मार्केट ऊपर जा ज़रूर रहा है, लेकिन अपने इस वाले लेवल पर अटकता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर हमको और तेज़ी में इसमें देखिए काम करना है तो हमको एक चीज़ समझना होगा कि मार्केट को अड़तीस हज़ार के ऊपर बंद होने में कामयाब चाहिए। अगर इसके ऊपर मार्केट बंद होने में कामयाब हो जाता है तो हम कहीं ना कहीं और ज़्यादा तेज़ी के लिए काम कर सकते हैं। लेकिन अगली जो हमको तेज़ी चाहिए वो अड़तीस हज़ार के ऊपर चाहिए। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो हमने देखिए तीस तारीख से कंटिन्यू इसमें देखिए काम मैंने आपको बताया था और कंटिन्यू काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना, आप सभी लोगों ने देखा। क्योंकि हमने क्या किया, मार्केट को फॉलो किया। देखिए हर हाई के ऊपर मार्केट गया तो हमने हाई के ऊपर देखिए बाइंग किया और एक अच्छी अपॉर्चुनिटी। काफ़ी लोग प्रीमियम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए अड़तीस हज़ार दो सौ का मैंने कॉल दिया था, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। बाद में मैंने आपको बताया भी था कि मार्केट में एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है तो वहाँ से भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। देखिए अगर आप मार्केट में सीखते हो, समझते हो और कंटिन्यू पैसा बनता है, क्योंकि मार्केट में देखिए आपको चीज़ों को समझना पड़ता है और मार्केट को समझना पड़ता है, उसके बाद ही एक अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिलता है। तो प्रीमियम ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए आपको हमारे लिंक से अकाउंट ओपन करना होता है और फ्री Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हमको हर बार देखने को मिली। देखिए इसमें मैं आपको एक तरीका बताना चाहूँगा जिस तरीके से आप इसमें बाइंग कर सकते हो। पहला तरीका मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर मार्केट अड़तीस हज़ार, देखिए मैं इस जगह क्या लिख रहा हूँ, अड़तीस हज़ार के ऊपर निकलता है, अड़तीस हज़ार के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं। देखिए सिंपल सा आपको एक चीज़ समझना है कि मार्केट का जो कैंडल है, वन आवर्स का कैंडल, देखिए यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, वन आवर्स का कैंडल ओपनिंग नीचे देता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन क्लोजिंग इसके ऊपर होना चाहिए। अगर इसके ऊपर क्लोजिंग हो जाती है तो उसमें क्या हो जाएगा, मार्केट मजबूत हो जाएगा। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपका एक कैंडल क्लोजिंग, क्लोजिंग देना चाहिए इसके ऊपर। अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सीई को बाइंग कर सकते हैं। फिर हमारे जो टारगेट होंगे वो अड़तीस हज़ार दो सौ का होगा, क्योंकि मार्केट ने पहला जो टारगेट दिया था वो उसी के आसपास का दिया था। दूसरा टारगेट जो हमको देखने को मिलेगा वो अड़तीस हज़ार तीन सौ का देखने को मिलेगा और फाइनल टारगेट हमको अड़तीस हज़ार चार सौ का देखने को मिलेगा। यानी अगर मैं बात करूँ तो अपनी प्राइस से मार्केट कहीं ना कहीं चार सौ पॉइंट के आसपास की तेज़ी आपको दिखा सकता है। देखिए मैं फिर से एक जगह आपको बताना चाहूँगा कि मार्केट देखिए ओपन नीचे की साइड देता है लेकिन क्लोजिंग ऊपर की साइड देना चाहिए। इस कंडीशन में हम सीई बाइंग कर सकते हैं, अड़तीस हज़ार के ऊपर ही बाइंग कर सकते हैं। और अब देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह फाइव मिनट का चार्ट ओपन किया है। देखिए फाइव मिनट के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो जो लेवल है ना वो आपके बिल्कुल सामने इस जगह दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पे देखिए मैं आपको देखिए सबसे पहले तो यहाँ से देखिए एक ट्रेंड लाइन ओपन करूँगा और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये कंटिन्यू देखिए ट्रेंड लाइन मैंने आपके लिए ओपन किया। अब देखिए एक चीज़ों को आप समझिए कि मार्केट इस जगह से शुरू हुआ, इस जगह भी सपोर्ट लिया इसने, इस जगह भी सपोर्ट लिया है, इस जगह भी सपोर्ट लिया है, इस जगह को भी सपोर्ट लिया है।
यानी देखिए ये ऐसा तो है नहीं है कि भाई मार्केट ने इस जगह सपोर्ट लिए तो ये इत्तेफाक है कि भाई इत्तेफाक से ये इस जगह सपोर्ट ले रहा है, नहीं भाई, ये लेवल है। अगर आप लेवल को फॉलो करते हो तो मार्केट आपको फॉलो करती है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखो तो देखिए इसमें एक गैप बना था। देखिए जब भी एक गैप बनता है तो मार्केट उसको फिल करता है, जी तो आप सभी को पता है। और उसी जगह अगर आप देखो तो मार्केट ने उतना ही फिल किया था, देखिए उसी दिन उतना ही फिल किया था यहाँ पे। और फिर उसके बाद क्या हुआ था, इसमें एक फास्ट सेलिंग देखने को मिली थी, लेकिन सेलिंग भी उतना ही देखने को मिला है अपने सपोर्ट के आसपास। तो यहाँ पे अपने सपोर्ट के आसपास सेलिंग, फिर यहाँ पे एक छोटा सा गैप आपको देखने को मिला था। उस गैप को देखिए मार्केट ऊपर गया लेकिन टिक नहीं पाया क्योंकि यहाँ पे गैप था। तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो एक सेलिंग के साथ काम हुआ। अब यहाँ पे देखिए ये गैप आपका फिल हो चुका है, ये वाला गैप आपका फिल हो चुका है। अब इसके अंदर कोई भी गैप आपको नहीं दिखाई दे रहा है, बस इसमें एक लेवल दिखाई दे रहा है जो मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए अब आप देखोगे तो एक लेवल देखिए यहाँ पे जे वाला है जो कि आपका कहीं ना कहीं निकल के आता है सैंतीस हज़ार आठ सौ का, इसको नोट कीजिए, ठीक है, सैंतीस हज़ार आठ सौ का जो लेवल है। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा इसी लेवल पे जे आपका फॉल देखने को मिला, और अब की बार भी अगर आप देखोगे तो इसी लेवल पे आपको फॉल देखने को मिला। यानी एक, दो और तीन, तीन बार ऐसा हो चुका है कि मार्केट सैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर नहीं जा पा रहा है, ठीक है। और जब गया था तो इसमें एक फास्ट मूव देखने को मिला था जो कि कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि मार्केट में जो फास्ट मूव देखने को मिला था 300 पॉइंट का। देखिए यहाँ पे अगर आप देखो इसको क्रॉस किया और यहाँ से एक फास्ट मूव आपको ऊपर की साइड देखने को मिला। तो हमको ये बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा है कि जब मार्केट इसको फॉलो कर रहा है, इसके ऊपर जा रहा है, तो एक बड़ा मूव हमको देखने को मिल जाता है इस जगह 300 पॉइंट के आसपास। तो अगर इंट्राडे के अंदर मार्केट इसको ऊपर की साइड फॉलो करता है, यहाँ पर कंसोलेट करने के बाद अगर इसको ऊपर की साइड फॉलो कर देता है या इसको एक ब्रेकआउट दे देता है, तो यहाँ पे हम बाइंग कर सकते हैं। इंटरडे का मैंने आपसे बोला है, इंटरडे में अगर ये आपका सैंतीस हज़ार, देखिए अब मैं फिर से बोलना चाहूँगा, इंटरडे में अगर ये सैंतीस हज़ार आठ सौ को ऊपर की साइड पार करता है कंसुलेट करने के बाद, देखिए कंसुलेट कैसे करते हैं जी मैं आपको बताऊँ, आपका जो सैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल है उसके आसपास ही जो काफ़ी समय बिताया इसने, और बिताने के बाद एक इसने एक अच्छा सा मूव दे दिया, बड़ा सा बड़ा सा मूव दे दिया, वो आपको समझ में आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो वो आप मेरे से Telegram में देख लेना, ठीक है। बड़ा सा मूव दिया तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम ज़्यादा पॉइंटों के लिए नहीं, ढाई सौ से तीन सौ पॉइंटों के आसपास के लिए हम बाइंग करेंगे। तो इसमें हमारा क्या टारगेट होगा, टारगेट को समझिए पहले, आपका सैंतीस हज़ार नौ सौ का पहला टारगेट इसमें देखने को मिलेगा, सैंतीस हज़ार अड़तीस हज़ार का आपका दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा, जो कि आपका फाइनल टारगेट भी हो सकता है, क्योंकि बड़े टारगेट के लिए हम काम नहीं करेंगे, ठीक है। और आपका जो लास्ट वाला टारगेट होगा वो अड़तीस हज़ार सौ के आसपास का देखने को मिलेगा। यानी आप देखिए ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप इस पे ही प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, या आप रिस्क लेना चाहते हो तो आप अड़तीस हज़ार सौ के लिए और बड़ा टारगेट देख सकते हो। लेकिन आपको क्या है, जो अड़तीस हज़ार सौ वाला जो लेवल है उस पर फिर आपको रिव्यू लेना पड़ेगा, यानी आपको इस जगह डिसीजन लेना पड़ेगा कि मार्केट में जो और ऊपर जा सकता है कि नहीं, क्योंकि इसी लेवल से इसमें देखिए गिरावट आपको दिखाई दे रही है, तो इसी लेवल से अगर इसमें गिरावट देखने को मिलेगी तो फिर आपका लॉस हो सकता है। इसलिए आपको इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी चल करना है। जैसे कि आपको सौ पॉइंट मिल गए तो उधर प्रॉफिट बुकिंग कीजिए, दो सौ मिल गए दो सौ पर कीजिए, तीन सौ मिल गए तीन सौ पर, यानी आपके पास जितना लॉट है उसमें से फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। एस एल आपका कितना हुआ हमारे रूल के हिसाब से बीस से लेके पच्चीस पॉइंट, क्योंकि देखिए मार्केट में आपको बड़ा लॉस नहीं लेना है। देखिए मैं एक ही चीज़ आपको सभी को सिखाता हूँ कि मार्केट में जितना प्रॉफिट मार्केट दे सकता है दीजिए, मार्केट में जितना प्रॉफिट आप कमा सकते हो कमाइए, लेकिन लॉस देना आपके हाथ में है। काफ़ी लोग कहते हैं कि मार्केट में मेरा बड़ा लॉस हो गया, भाई बड़ा कैसे हुआ? आपने स्टॉप लॉस नहीं लगाया होगा इसलिए बड़ा हुआ है, या आपने चीज़ों को फॉलो नहीं किया होगा, ठीक है। सबसे पहले आपको समझ में आ गया कि सीई। अब यहाँ पे एक चीज़ और समझिए कि अगर मुझे पुट बाइंग करना है, देखिए इस जगह मैं अगर मुझे पुट बाइंग करना है तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ। पुट बाइंग करने के लिए एक ही लॉजिक, एक ही सिंपल तरीका है जो मैं हमेशा बता रहा हूँ और हमेशा मैं आपको समझाऊंगा कि भाई पुट बाइंग करने का सबसे अच्छा तरीका मुझे लगता है कि अगर मार्केट, देखिए मैं फिर से बोलना चाहूँगा, अगर मार्केट आपका जे वाला लेवल, देखिए यहाँ पे मैंने एक ट्रेंड लाइन, देखिए यहाँ पे मैं फिर से जे सपोर्ट लिया, लेकिन यहाँ से देखिए नीचे गया, जे रजिस्टर लिया, इसी लेवल पे गया, और यहाँ पे भी देखिए दो बार इसने देखिए इस जगह लिया है, यहाँ पे भी अगर आप देखो दो बार लिया है, यानी कुल मिला के जो आपका एक सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है वो सैंतीस हज़ार छः सौ का दिखाई दे रहा है। अगर ये सैंतीस हज़ार छः सौ को नीचे की साइड क्रॉस कर देता है तो आपको काफ़ी फास्ट मूव देखने को मिलेगी। देखिए जो फास्ट मूव के लिए काम करना चाहते हैं तो उनको मैं बताना चाहूँगा, अगर मार्केट सैंतीस हज़ार छः सौ के नीचे जाता है ना, यहाँ पे एक चीज़ समझ लीजिए कि मार्केट में ओपनिंग ऊपर की साइड हुई है लेकिन क्लोजिंग आपकी सैंतीस हज़ार छः सौ के नीचे होना चाहिए। अगर इस कंडीशन में क्लोजिंग नीचे दे देता है, कामयाब हो जाता है क्लोजिंग देने में, तो यहाँ पे आपको फास्ट मूव देखने को मिलेगा, जो कि सबसे पहले आपको 200 पॉइंटों का मूव देखने को मिलेगा, जिसमें आपका पहला टारगेट होगा सैंतीस हज़ार चार सौ के समथिंग का, दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार तीन सौ के समथिंग का, और लास्ट टारगेट आपको देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार दो सौ के समथिंग का। यानी अगर मैं बात करूँ तो ये टारगेट आपको देखने को मिलेंगे ऊपर की साइड से नीचे की साइड, ठीक है।
ये टारगेट मैंने आपको बता दिए, कम से कम आपको इसमें 400 पॉइंटों के आसपास के टारगेट देखने को मिल जाएंगे। सभी लॉजिक मैंने आपको समझा दिया, सभी टारगेट मैंने आपको समझा दिए। ऊपर के लेवल पे हम जब भी बाइंग करेंगे जब मार्केट जो आपका अड़तीस हज़ार को पार कर जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को आप समझिए, यानी नई मन नई तेज़ी आपकी अड़तीस हज़ार के ऊपर आएगी, नई मंदी आपकी सैंतीस हज़ार छः सौ के नीचे आएगी, ठीक है। अगर आपका कोई सवाल है तो मुझे कमेंट कीजिए, हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको demat account open करना है तो आप लिंक आपको सभी डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।